आज मैं आपको रेविट फार्मिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ जो की रेविट फार्म खर्गोज पालन कैसे किया जाता है कैसे चलाया जाता है कैसे बच्चे लेती है, कैसे मेटिंग होती है कैसे हम उस बच्चों को पालते है फीड में हम क्या देते है बेमारियों के बारे में थोड़ी सी चर्चा करेंगे तो हम पहले मेटिंग के बारे में थोड़ा सा डिस्कर्स करेंगे जैसे कि ये फिमेल है इसकी मेटिंग हम करवाएंगे तो फिमेल को मेर के बोक्स में डाल देंगे डालने के बाद में ये तीन गर्मी मेटिंग हो जाएगे मेटिंग होने के बाद में हम पींजरे से वापिस निकाल के और फिमेल को पींजरे में रख देंगे और फिटर बॉक्स पे नम्मर डाल देंगे डेट डाल देंगे तो ये खाम तो मेटिंग का है मेटिंग होने के एक मैने बाद में फिमेल जो बच्चा देगी वो बच्चे सोटे मेरे पास हैं जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ एक दो दिन के बच्चे भी है जैसे कि ये बच्चे है मेरे साथ दिन के है जो इस पिमेल ने बच्चे दिये है इसने बच्चे दिये है छे बच्चे दिये है इससे बड़े बच्चे भी मेरे पास है जैसे कि ये बच्चे इनके आँख खुल गई है, यह कम से कम तस वारत इनके वक्षे है तो मादूत पिलाती है, एक मेंने मादूत पिलाएगी उसके बाद हम माद से अलग कर देंगे अलग करने के बाद मैं इनको खेड़ सालू कर देंगे आएए, अब मैं दिखाता हूँ आपको यह करीबन डेज मैंने का बच्चा है यह इसका वजन है आठ सो नो सो ग्राम इससे बड़े मेरे पास बच्चे है यह बच्चा है करीबन तीन मैंने का तेन मेंने का है इसका बजन है एक किलो आट सो नो सो ग्राम कहने का मतलब कि दो किलो के संथिंग जा रहा है इसके वादे इसे फोले चोटे बच्चे हैं जैसे कि ये डेटेन महिने के बच्चे हैं इनका अर्दी कीजों केजी 600 ग्राम का बजन आ रहा है इन में किसी तरह की बेमारी नहीं है और फीट के अंदर फीट के अंदर यहों का चोकर है मक्का है जो है चना है सर्सो की खल है यह देते हैं और दूसरी टाइम रिजका है इनको एक टेम रिजका दिया जाता है और एक टेम इनको ट्वीट दिया जाता है और हम अगर रेविट फार्म करना साहें तो हम कम पुंजी में कम पैसा लगाकर अराम से खरबोश पालं कर सकते हैं इसमें अच्छा मुनाफ़ा मिलेगा तो सभी किसान वहियों को मैं बताने जा रहा हूँ कि अगर रेविट फार्म करें तो अच्छा मुनाफ़ा हम कमा सकते हैं ये आसे रेविट फार्म से मैं जुड़के करीबन पांच से मेने के लगबन हो गये हैं मेरे को और मेरे पात सोपे रेडिट गी है बडे रेडिट गी है और मैं अच्छी तरह से काम कर लेता हूं एक दो गंटे सुबह काम करता हूं एक दो गंटे साम को काम करता हूं तो इसमें मेरे कोई प्रकारिकी परेशानी नहीं हुई है और मैं आशेन अरेविक फारम के जुगा हूँ और कोई पिसाम भेल को अगर जुनने जुनना हो देखना हो तो हमारी फारम में आईए मैं राधिस्तान से जुंद्रों डिश्केक चे नुमास गाउं से बोल रहा हू मैं जासे में फारमिंग कर रखी है मेरे कोंटेक्ट नमर है चान में बतर 63, पिच्यान में 63 एक बार दुबारा कोंटेक्ट नमर बता रहा हूं चान में बतर 63, पिच्यान में 63 धन्यवाले